What's up guys, welcome back once again, so दोस्तों आची कहानी जो explain करने जा रहे हैं उसका नाम है Mountain Between Us तो कहानी शुरू होती है और हम Alex Martin नाम की जूर्नलिस्त को देखते हैं जो की Denver जा रही है पर airport जाने पर उसे पता चलता है कि उसकी flight cancel हो गई है इसी बीच हमें कहानी के दूसरे किरदा Dr. Ben को दिखाया जाता है जो की profession से एक neurosurgeon है उन्हें Balti Moro जाना एक emergency surgery करने के लिए लेकिन या उनकी भी flight cancel हो जाती है अब दोनों staff से request करते हैं कि उन्हें कोई flight दे दी जाए लेकिन staff कहता है कि सुबे से पहले कोई भी flight नहीं है और तभी दोनों की मुलाकात होती है तो Alex बोलती है कि लगता है आपकी भी वही problem है जो मेरी problem है तो बोलता है कि हम दोनों की flight भी same है लेकिन शायद हम destination तक पहुँच ना पाएं तो Alex बोलती है कि मेरे पास एक idea है क्यों ना हम कोई छोटा private plane hire कर लें और थोड़ी दिर बाद उन्हें plane भी मिल जाता है जिसका pilot था Walter जो उन दोनों से कहता है कि वो अपने कुत्ते को भी अपने साथ ले जाना चाहता है अब दोनों को इससे कोई भी problem नहीं होती क्योंकि बस थोड़ी दूर की बात थी कुछ पल बाद इनका सफर शुरू हो जाता है और plane उलान भरता है अब बीच रास्ते में Alex बेन एक दूसरे के बारे में काफी बाते करते हैं जैसे कि वो लंदन से है और उसने एक American woman से शादी करी है अब बीच वीच में थोड़े इने जटके लगते रहते हैं पर यह आम बात थी छोटे plane में अकसर ऐसा होता रहता है लेकिन इसके बाद आती है असली मुसीबत हम देखते हैं कि अचानक से Walter को इस्ट्रोक आना शुरू हो जाता है जिसे कि plane का balance बिगरने लगता है अब Alex Walter को सभालती है लेकिन इतने में बात नहीं बनती है और तभी इनका plane एक पहाल की चोटी से ठकरा जाता है और फिर जिसका डर था वही होता है plane पहाल के बीच में crash हो जाता है अब थोड़ी दिर बाद जब Ben को होश आता है तो वो बाहर जाकर देखता है यहां उसे समझा जाता है कि वो एक बहुती बड़ी मुसीबत में फस चुका है यह ऐसी जगाएं जहां इनसान का पहुशना असंभव हो है यहां Walter की मौत हो गई थी जिसके बाद वो उसकी लाश को दफनाने ले जाता है पर उसका डॉग उसे देख रहा था उसे पता नहीं कि वो अपने मालिक को आखरी बार देख रहा है अब Walter को दफनाने के बाद Ben बचे हुए planes के अंदर जाता है और उसे लग रहा था कि Alex की भी मौत हो चुकी है लेकिन वो अभी भी जिन्दा थी उसे होश आता ही वो अपने होने वाले husband मार के बारे में पूछती है पर Ben उसे याद दिलाता है कि उनका plane अभी crash हो गया है और वो बर्फ की चटानों पर फस चुके हैं जहां किसी की मदद आना बहुत ही मुश्किल है तो आगे वो लोग बाते करते हैं कि उनके पास खाने को बहुत ही कम समान बचा होगा है इसलिए जब तक वो यहाँ पर हैं उन्हें थोड़ा थोड़ा खाना होगा इसी बीच Ben को एक प्लेइन की आवास सुनाए देती है वो फौरन बहार आता और फ्लेयर गंच चलाता है लेकिन उसमें आइमो होती ही नहीं और तभी Alex उसे एक फ्लेयर देती है पर इससे पहले वोसे चलाता प्लेइन वहांसे जा चुका था और इधर Alex उस plane को देए कर चिला रही थी कि हमारी मदद करो हमें यहां से बहान निकारो लेकिन इतनी उचाई पर उसकी आवाज उसके आलावा कोई भी नहीं सुन सकता इसके बाद दोनों एक बार फिर से उस plane के अंदर आ जाते हैं जहां Ben उसे कहता है कि हमें अब हर चीज को सोच समझ कर करनी होगी और हमें अब मदद का इंतिजार करना होगा तो Alex बोलती है कि हम ऐसे हाथ पे हाथ रखे नहीं बैठ सकते हमें मदद के लिए बाहर जाना ही होगा नहीं तो हम भूके मर जाएंगे तो Ben बोलता है कि अगर हम यहां रहे थोड़े दिन और जिन्दा रह पाएंगे पर अगर हम बाहर गए तो थंड के चलते ही कुछी खंटों में अपना दम तोड़ देंगे यहां बैठने के अलावा हमारे पास कोई भी आप्शन नहीं है मैंने हाँ काफी प्लेन उलते हुए देखे हैं तो हो सकता है कि कोई ना कोई हमें जरूर देख लेगा और हमारी मदद करेगा और तब तक हमें इसी plane के अंदर रहना होगा अब Alex को भी उसकी बाते कहीं ने कहीं सही लग रही दी जिस वजे से वो लोग एक आग जलाते हैं और मदद का इंतिजार करने लगते हैं पर ऐसे तो वो शाहिद ही बच पाएंगे दोस्तों जब तक वो अपने हाथ पैर नहीं चलाएंगे उन्हें कोई भी बचा नहीं पाएगा ऐसे भगवान के भरोसे बैठने से कुछ नहीं होता क्या पता वो आपके भरोसे बैठा हो तो अब ये दोनों मदद का इंतिजार करते हैं और कुछ समय ऐसे ही बीच जाता है लेकिन यहां कोई भी मदद आने वाली नहीं है और धीरी-धीरे इनकी हालत और ज़्यादा खराब होती जा रही थी खाना भी अब धीरी-धीरे खतम होता जा रहा था बैन को भी अब समझा जाता है कि कुछ तो करना ही होगा इसलिए हो कहता है कि तुम यहीं पे रहो क्योंकि तुम घायलो मैं बाहर जाकर देखता हूँ कि शायद कोई मदद मिल जाए लेकिन बाहर जाना इतना असान नहीं है इतनी जादा ठंड में पहाल पर चड़ाई करना बहुत ही जादा मुश्किल है बेन की सांसे फून ले लगती है लेकिन वो हिम्मत नहीं आरता वो सबसी ऊची चोटी पर जाकर देखता है तो चारो तरफ कई मील तक सिर्फ बर्फी बर्फ थे और यहां से निकल पाना ना मुंकिन था तभी अचानक से उसका पैर फिसल जाता है और वो खाई में गिनने लगता है लेकिन यहां पर उसके किस्मत अच्छी होती है उसका पैर एक पत्थर से टकडा जाता है जिससे कि उसकी जान बज़ जाती है वहीं दूसी तरफ अलेक्स प्लेन के अंदर बैठी बेन के समानों को चेक कर रही थी तभी उसे कुछ फोटोज मिलती है जो कि बेन की वाइफ की थी साथ में उसे एक फोन भी मिलता है जिसमें उसकी वाइफ की रिकॉर्डिंग मिलती है जिसमें वो कह रही थी कि अब वो बहुत ही खुश है कि Ben उसके साथ है लिगन इसी दोरान हम देखते हैं कि Walter का डॉक भौकने लगता है और Alex उसे चुप कराती है पर उसे यह नहीं पता था कि बाहर कूगर आ गया है जिसे देख के वो भौक रहा है वो कूगर डॉक की आवाज सुन लेता और अंदर आ जाता है पर सही समय पर Alex उस पर फ्लेयर गन शूट कर देती है जिससे कि वो भाग जाता है और तभी वो फ्लेयर गन की आवाज Ben तक पहुँच जाती है और वो समझ जाता है कि Alex मुसीबत में है वो फॉरन भागती वो उसके पास आता है और यहाँ पर वो उसे ठीक मिलती है लेकिन उनके डॉक को चोट लग गई थी अब वो लोग उसका मारा बटी करते हैं जिसके बाद Ben उसे बताता है कि बाहर कई मीलों तक सिर्फ पहाल की चट्टाने है मदद मिल पाना बहुत ही जादा मुश्किल है कुछ ज़र बाद वो उसी कूगर को ढूनने बाहर जाता है और उसे वो मराव मिलता है तो फाइनली अब इन दोनों के खाने का कुछ इंतिजाम हो गया था तो यहाँ बैन उसे बताता है कि वो पिछले 5 घंटों से पहाडों पे घूम रहा था इसी उमीद में कि कोई न कोई उसे मिल जाए जो उसकी मदद कर सके लेकिन यहाँ पर कोई भी नहीं है और हमें इसी ब्लेन के अंदर बैठे रहना होगा और हल्प आने का वीट करना होगा पर आलक्स को ऐसा बैठना पसंद नहीं है वो कहती है कि हमें बाहर जाना ही होगा हम कब तक ऐसी इंतिजार करते रहेंगे तो Ben कहता है कि बाहर जाना खत्रे से खाली नहीं है पर अगले दिन जब Ben उड़ता है तो देखता है कि Alex वहाँ से गायब है तब ही उसे Alex का लिखा हुआ एक लेटर मिलता है जिसमें उसने लिखा था कि मैं ऐसे हाथ पे हाथ रखे नहीं बैठ सकती इसलिए मुझे बाहर जान रास्ते में उसे प्लीन का दूसरा हिस्सा भी मिल जाता है जिसमें कि रेडियो था लेकिन जब उसे चक करता है तो वो पूरी तरह से खराब हो चुका था और अब वो निराश होकर और आगे Alex को ढूनने के लिए निकल जाता और फाइनली वो से मिल जाती है बैन उसे बोलत बैन उसे सहारा देता है और चलते चलते वो एक गुफा तक पहुँच जाते हैं जहां पर वो लोग आग जलाते हैं और बैन उसे थोड़ा आराम करने को बोलता है अब रात हो जाती है और दोनों के बीच में बाते होती है जिसमें Alex बैन से उसकी वाइफ के बारे में जिसके बाद ना खतम होने वाली जमीन थी अब ये देकर दोनों हिम्मत हार चुके थे और बैन को ये लगने लगता है कि वो नहीं बच पाएंगे जिस वज़े से वो एक खुबसूरत से स्पॉर्ट पे जाके बैट जाता और Alex से बोलता है कि वो उसकी एक आखरी फोटो ल मार सकते हो अब वो दोनों वहीं थोड़ी देर बैट जाते हैं पर तभी बैन देखता है कि बड़ी गाइब है वो सिर्फ हुडने के लिए चला जाता है और इसके पीछी पीछी आलेक्स भी आ रही थी यहां उसके पैर में चोट लगी थी इसलिए वो थोड़ा आराम से आ के पीछे थी वो बर्फ की एक पतली बेर पर पया रखती है और तभी वो बर्फ टूट जाती है और वो पानी के अंदर चली जाती है यहां किसमत अच्छी थी कि उसे डूबते हुए बैन देख लेता है और वह भागते हुए इसके पास आता है और बड़ी मुश्किलों से उसे बहाँ निकालता है अब ठंडे पानी में गिरने की वज़े से आलेक्स बिहोश हो गई थी जिसके बाद बैन उसे कौटेज के अंदर ले जाता है और वहाँ आग लगाता है ताकि वो थोड़ा गरम हो सके अब इनके किस्मत यहां पर अच्छी होती है कि इन्हें मिलती है जिसके अंदर वो अपनी बनाई हुई एक रिफल भरता और वो सर्जन था तो उसे इन सब का एक्सपीरियंस होता है ऐसे केसिस में क्या करना चाहिए लेगिन उसे यहां पर यकीन नहीं होता कि आखिर इससे आलेक्स को होश आएगा या फिर नहीं वो से लगाने से पहले कहता है कि अगर तुम होश में होती तो मुझे यह कभी करने नहीं देती पर मेरे पास अभी कोई भी आप्शन नहीं है मुझे यह कर नहीं होगा और यह बोलने के बाद वो इंजेक्शन उसे लगा देता है जिसके कुछ समय बाद हम देखते हैं कि आलक्स को होश आ ज सकता है जिसे कि हम थोड़ी दिन यहां पर रह सकते हैं और अपनी सेहट ठीक कर सकते हैं और इसके बाद वो एक बार फिट से बाहर चला जाता है कुछ खाने को ढूणने के लिए और यहां बड़ी को एक खरगोश दिखता है और जैसे ही वो से पकड़ने जाता है वो बात मत करना लेकिन तुम मेरी बात क्यों नहीं मानती और यह जानने के बाद आलेक्स भी उसे माफी मांगती और फिर बैन उसे वहीं बठा कर वो रिकॉर्डिंग सुनाता है जिसमें हमें पता चलता है कि बैन अपनी वाइफ से बहुत ही प्यार करता था लेकिन वो उसे उमर था और बोलता है कि मैं उसे बहुत ही प्यार करता था और जब वो देखने लगी कि मैं उसकी वज़े से परिशान रहने लग गया हूँ तो एक दिन वो मुझे छोड़ कर चली गई और इसके बाद मैंने उसे ढूनने की बहुत कोशिश करी लेकिन एक दिन मुझे बता चला कि उसकी मौत हो गई है और ये जो तुमने रिकॉर्डिंग सुनी है वो उसके मने से पहले ही थी इसे मैंने आज तक सम्हाल कर रखा हुआ है और बेन ये सब बाते बताते हुए रोने लगता है और अलक्स उसे सहारा देती है अब अलक्स सो जाती है पर बेन के दिमाग जाते हैं अपनी जान मुचाने के लिए क्या उने इस बार ही हल्प मिल पाएगी या वो इस बार भी हार मान जाएंगे और यहीं पर आकरी सांस लेंगे ये तो आगे ही पता चलेगा दोस्तों अब दोनों इतनी ठंड में एक दूसरे को सहारा बन के आगे बढ़ने लगते ह होता है लेगन इतनी ठंड में पैदल चल पाना बहुत ही मुश्किल है उपर से आलेक्स के पैर में चोट भी लगी हुई है वो तो भी कुछ दिर पहले होश में आई है उसके लिए इतनी लंबी दूरी चलना बहुत ही मुश्किल हो रहा है और यहां बेंड के दिमाग में आइडिया आता है वो से एक काट में लिटा देता है और उसे घसीटते हुए आगे बढ़ता है जिससे उसका और Alex का साथ नहीं शूटता पर आकिर इतनी दूर कैसे कोई किसी को खीश कर ले जा सकता है एक समय आता है जब वो भी ठक जाता है और पेड़ के सहारे बैठ जाता ह अब सहारा हटते ही वो नीशे लुलकने लगता है पर थोड़ी दिर बाद उसे होश आ जाता है वो बड़ी के पीची पीशे जाता है तो देखता है कि दूर एक फैक्टरी है और ये देखकर उसके अंदर खुशी की लहर दोड़ पड़ती है ये बात वो जाके Alex तो बताता हमने अपनी जान बचा ली दोनों और फिर आगे बढ़ने लगते हैं पर मुसीबत यहां पर खतम नहीं होई थी और तभी Ben का पैर एक ट्राप में फस जाता है जो पीहां के लोकल्स ने लगाय था जानवर के लिए अब Alex उसे बचाने की पूरी कोशिश करती है वो ट्राप निकाल लेगी लेकिन वो इसमें नाकाम्याब रहती है अब Ben उसे कहता है कि तुम्हें आगे जाकर मदद मागनी होगी तभी हम यहां से जिन्दा बच पाएंगे अलेक्स बीना सोची समझा आगे बढ़ने लगती है और उसके अंदर बिल्कुल भी ताकत नहीं बची थी ल वो भागते हुए ऐलेक्स के रोम में जाता है जहां उसकी बी जान बच गई थी वो ऐलेक्स से कहता है we did it हमने कर दिखाया, अब अलेक्स के रूम में उसका husband मार्ग भी होता है जिसे देखकर Ben थोला सा निराश हो जाता है क्योंकि वो कही न कहीं आलेक्स को चाहने लगता और यही हाल अलक्स का भी होता है उसकी शकल से साफ पता चल रहाता कि वो भी बैन को चाने लगी है लेकिन यहां दोनों एक दूसरे से कुछ भी नहीं कहते हैं और बाहर जाकर बैन रोने लगता है कि जिससे भी वो प्यार करता है वो उससे दूर हो जाता है अब दोनों अपने अपने रास्ते निकल जाते हैं कुछ दिन बीच जाते हैं और आलक्स की कहानी जान कर लोग उसे बोलते हैं कि तुम्हें इस पर एक किताब लिखनी चाहिए आखिर तुम मौत के मूँ से कैसे निकल कर यहां पर आई लेकिन आलक्स कोई भी जवाब नहीं देती तबी उसे ध्यान आता है कि उसने जो बैन की फोटोज क्लिकी थी वो उसे सेंड करनी है लेकिन बैन उसका फोन नहीं उठाता और उसकी कॉल बार बार कट कर देता है इसका असर अब Alex की शादी पर पढ़ने लगा था, Mark को समझा जाता है कि अब Alex पहले जैसी नहीं रही, वो उसे बात करने की कोशिश करता है, वहीं दूसी तरफ Ben को भी वो फोटोस मिल जाती हैं जो कि Alex ने उसे पोस्ट कर दी थी, उन फोटोस को देखके वो emotional हो जाता है और फोरण Alex को मिलने के लिए बलाता है, अब कुछ समय बाद दोनों मिलते हैं, Alex पूछती है कि तुम मेरे फोन क्यों नहीं उठा रहे थे, वो कहता है कि मैं तुम्हें उन पुरानी यादों से दूर रखना चाहता था, ताकि तुम्हारी शादी बे कोई भी असन ना बढ़े, तो वो कहती है कि मैं अब मार्क से शादी नहीं कर रही, ये सुनके बेन को थोड़ा अजीब लगता है, और कहीं न कहीं वो खुछ भी था, अब यहां Alex उसे समझाती है कि जो भी उनके बीच हुआ था, वो प्यार नहीं था, वो बस एक दूसरे को समभालने की कोशिश कर र लग रहा था कि दोनों एक दूसरे से प्यार तो करते हैं, लेकिन कोई चीज जो उन्हें रोक रही है, और ऐसे ही बाते करते करते हैं वक्त बीच जाता है, इनकी मीटिंग खतम हो जाती है, और दोनों गली मिलते हैं, और बेन कहता है कि हम जिन्दा बज़ पाए क्योंकि हम एक दूसरे से प्यार हुआ था, हमने एक दूसरे का खयाल रखा था, अलेक्स कहती है कि प्यार जैसी कोई भी चीज नहीं होती, तो मैं असले दुनिया में आना चाहिए, और इसके बाद दोनों एक बार फिर से अपने अपने रास्ते पी निकल जाते हैं, पर जादा दूर तक नहीं जा पाते, बैन और आलेक्स को समझा जाता है कि वो एक दूसरे की बिना नहीं रह पाएंगे, इसलिए वो भागते हुए एक दूसरे के करीब आते हैं और गले लग जाते हैं, इसी के साथ ये कहानिया ही खतम हो जाती है, तो आपको ये सर्वाइवल लव स्टोरी कैसी लगी नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा, मिलते हैं आप से के लिडियो में, थांकियो सो मुच वाचिंग, पीस आउट